हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज हम बात करेंगे डेहलिया के फूल के बारे में। बड़ा फूल डेहलिया का जो होता है, तो ये पौधे हमें हर साल ख़रीदने पड़ते हैं। तो हमें ये हर साल ना ख़रीदने पड़े तो इसके लिए हमें क्या करना है। तो अब की बार मैं फ़र्स्ट टाइम ये ट्राई करूँगी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करती हूँ। जिनके घर में डेहलिया के पेड़ हैं तो वो इस विधि से इनको सेव करके रख सकते हैं नेक्स्ट सीजन के लिए। तो अभी अप्रैल है, तो अप्रैल में आपको ये काम करना है। तो चलिए देख लेते हैं आपको क्या करना है। तो मेरे पास ये हैं लगभग दस गमले जो मैंने जिनमें डहलिया लगाया था। बहुत सुंदर फूल निकलते हैं। मैंने वीडियो भी अपलोड किया था शॉर्ट के रूप में, आप देख सकते हैं उसमें बड़े सुंदर सुंदर फ्लावर निकले थे। तो अब ये सूख चुके हैं क्योंकि इनका सीज़न ऑफ हो गया है। तो आप इसको दोबारा से जब हम इसको लगाएंगे तो तब हम इसको लगाएंगे जुलाई और अगस्त में। तो जुलाई अगस्त में लगा के हमारा पौधा तैयार हो जाएगा दिसंबर तक बहुत अच्छे से, क्योंकि हमें इस जो लगाएंगे हम उसके बाद फिर से पौधा तैयार करना है। तो हमें इसमें से इसकी जड़ में से क्या निकालना है वो आप देख लीजिए। तो फ़िलहाल मैं इसकी जड़ को आराम आराम से खोद रही हूँ ताकि जो इसके बल्ब निकलेंगे वो डैमेज ना हो। तो आप देख सकते हैं इन्हें मैं बल्ब कह रही हूँ, इसमें से एक आलू की तरह मतलब ये इस तरह के बल्ब निकलेंगे छोटे छोटे से, आप शकरकंदी जैसे कह सकते हैं। तो इस तरह आपको ऐसे ही जड़ सहित इनको संभाल के रखना है। और वो आप कैसे रखेंगे, क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाते हैं, इनमें फंगस बहुत जल्दी लगता है। तो हमें क्या क्या करना है, अभी मैं पहले सारे गमलों में से अपने निकाल के देखती हूँ इन्हें कि कितने निकलेंगे और कैसे कैसे निकलेंगे। और आप इस तरह आप अगर आप कलर वाइज रखेंगे तो आपको सब पे अलग अलग वो लगाना पड़ेगा टैग, मतलब एक पेपर पर लिख के सबकी पॉलीथीन में अलग डालना पड़ेगा कि कौन सा क्या कलर है। और अगर आप कलर का ये नहीं देखते कि भाई जो निकलेगा वो ठीक है, तो आप इसे निकाल के सबको एक साथ रख लीजिए। जब आप दोबारा इनको जर्मिनेट करेंगे तब कलर का आपको पता चल जाएगा। तो पहले गमले में से दो निकले थे और सेकंड वाले गमले में से तीन निकले हैं। अब मैं ऐसे ही करके सारे गमले में ऐसे धीरे धीरे करके निकाल लूँगी। तो देखते हैं कितने मैं बल्ब इकट्ठे कर पाती हूँ। तो अगर एक एक सारे आपको दिखाऊंगी जैसे भी निकलते हैं, तो ऐसे मैं आराम आराम से इनको निकाल रही हूँ ताकि एक भी कोई भी मतलब ख़राब ना हो। हालांकि ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये बिल्कुल अंदर है, पता नहीं लग रहा मिट्टी में कि हो सकता है लग भी जाए एक आध को खुरपी। तो देखते हैं कि कैसे निकलते हैं। और ये पहली बार कर रहे हैं तो कितना हम इसमें सक्सेस हो पाएंगे। तो इसमें भी छोटे छोटे से दो निकले हैं, एक छोटा है एक थोड़ा सा बड़ा है। देख सकते हैं आप इस तरह की जैसे अरबी होती है उस तरह। अभी मैं इनको सारों को निकाल लूँ तब आपको दिखाती हूँ कि कितने मैंने इकट्ठा।
मेरे पास ये दस गमलों में थी ये डेहलिया, तो सारे ही गमले मैंने खाली कर लिए हैं, इनकी मिट्टी नहीं मैं ट्रांसफ़र कर दिया। क्या निकला है दिखाती हूँ मैं आपको। देखो इस तरह के ये इनके ये बल्ब निकले हैं। भविष्य में जैसे आलू होता है ना, आलू में से पौधे निकलते हैं, तो ऐसे ही इनको सर्दियाँ आने के आसपास हम इनको बो देंगे तो इनमें से फिर नए पौधे निकल जाएंगे। और उन पौधों की कटिंग करके जब हम अलग गमले में लगाएंगे तब उस पर फूल आएंगे। इन्हें लगा देंगे और इनमें पौधे आ जाएंगे तो उस पर फूल नहीं आएंगे, लेकिन उस पौधे पर से कटिंग कर करके हम जब अलग लगाएंगे तो उस पर फूल आएंगे। तो इससे पौधा तैयार करना पड़ता है। ये एक तरह से ये रूट से पौधे बन जाते हैं। तो अभी हम इन्हें सेव करके रखेंगे तो वो कैसे रखेंगे, चलो देख लेते हैं। ये भी नहीं, और कुछ मुझसे ये कट गए, जैसे मैं खोद निकाल रही थी ना तो ये खुरपी लग गई इनमें सब में, तो ये ख़राब हो गए, इन्हें हम नहीं रख सकते।
तो अब मैंने बाल्टी में पानी ले लिया है और इसको मैं अच्छे से इसे आराम आराम से इसे इनको नहला दूंगी डुबका डुबका के। तो सारों को ही मेरे को इनको वॉश करना है धीरे धीरे, और बहुत तेज़ी से आपको नहीं लाना क्योंकि ये इसमें से अलग हो जाएंगे। जैसे ये आलू चिपके रहते हैं ना जड़ में, ये कुछ उसी तरह से चिपके हुए हैं, तो इसलिए हल्के हाथ से।
ये हमने धो के बिल्कुल तैयार कर लिए हैं बहुत अच्छे से। अब इन पर हमें लगाना है फंगिसाइड और दो दिन के लिए धूप में सुखाना है। ये है फंजीसाइड, जो फंजीसाइड फंगिसाइड आप जो है फंगस ना लगे उसके लिए ये पाउडर है। या तो आप इसको ऐसे हाथ में लेके थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर ऐसे लगा दीजिए ऐसे, ताकि इन पर फंगस ना लगे। ठीक है, इसे इस पर लग गया। चाहे तो आप ऐसे कर सकते हैं, थोड़ा सा पानी लीजिए, उसमें इसको डाल लीजिए इस तरह, ये हो गया, घोल लीजिए और एक एक ट्यूब को लेकर इसमें ऐसे डिप कर दीजिए तो भी अच्छे से लग जाएगा इन पर इस तरह। तो ऐसा आप अगर डिप कर देंगे तो इसमें बिल्कुल इक्वली एक कोटिंग हो जाएगी और इसके बाद हम इसे दो दिन के लिए धूप में सुखाएंगे। इस तरह आप इसका अच्छे से ट्रीटमेंट करके रखें, नहीं तो ये ख़राब हो जाएंगे। अगर आपके पास ये ये नहीं है तो आप हल्दी के पानी में इसको ऐसा डिप करके रख सकते हैं। तो मैं पहले सबको डिप कर देती हूँ, उसके बाद मैं थोड़ा सा इनके ऊपर वैसे भी छिड़क दूंगी। ये मैंने सूखने के लिए रख दिए हैं।
अब मेरे को सुखाने हैं दो दिन धूप में। तो दो दिन धूप में सुखाने के बाद इनकी ऐसी कंडीशन हुई है। अब इनको सेव कैसे करके रखना है। अब ये जितना सूखने थे सूख के कुछ साइज में छोटे हो गए हैं ये।
तो अभी मैं क्या करूँगी, इनको एक पेपर लूँगी और पेपर पे इस तरह रख लूँगी। और ये मैंने डबल पेपर लिया है, इसको हम पन्नी में नहीं रख सकते, जो प्लास्टिक वाली पन्नी आती है उसमें नहीं रख सकते, हमें इन्हें ऐसी जगह रखना है जहाँ इनमें हवा हल्की हल्की लगती रहे। तो मैंने पेपर में इनको फोल्ड कर दिया इस तरह और मैं इनको रखूँगी एक पेपर बैग में, जो मतलब कपड़े वाले बैग आते हैं ना, ये इस तरह के कपड़े वाले बैग में आप इन्हें कहीं भी ठंडी जगह पर रख सकते हैं। ज़्यादा गर्मी में नहीं रखना, पानी से बचा के रखना है, तो आपके बल्ब सेव रहेंगे। तो अब की बार जो मैंने कोशिश की है वो आपको दिखा दिया है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। लाइक ऐसे करते हैं, सब्सक्राइब ऐसे, बेल आइकन दबा देना। देखने के लिए धन्यवाद सभी को, फिर मिलते हैं। राधे राधे, बाय बाय।